श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, पंद्रह नवंबर को अगहन मास की सप्तमी तिथि है। मंगलवार का दिन बजरंग बली के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपके घर में किसी भी परिवारजन के सदस्य को तनाव रहता है, परेशान रहता है, अगर वह व्यक्ति दुखों का दौर उसके जीवन में चल रहा है, बीमारियों से घिरा हुआ है, किसी भी तरह की परेशानी से लगातार परेशान रहता है, पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा का यह उपाय हम आज की इस वीडियो में जानेंगे। इस अगहन मास में सप्तमी तिथि को अगर कोई यह उपाय करता है तो उसके जीवन से परेशानियों, तनाव, दुखों का दौर दूर होता है। महादेव की विशेष कृपा उसको प्राप्त होती है। जैसा कि आप सभी को पता है, महादेव का दूसरा अवतार बजरंग बली है। ऐसे में हम महादेव को खुश करके बजरंग बली की भी विशेष कृपा प्राप्त कर सकते हैं। आपको इस दिन क्या करना होगा कि प्रातःकाल स्नान आदि कर लीजिएगा। स्नान आदि करने के बाद आपको थोड़ी सी हल्दी शुद्ध जल में अच्छे से घोल लेनी है। एक शुद्ध लोटा जल और यह हल्दी लेकर किसी भी नज़दीकी शिव मंदिर में चले जाइएगा। शिव मंदिर में जाने के बाद आपको शिवलिंग के माता अशोक सुंदरी वाले स्थान पर एक स्वास्तिक बना देना है। छोटा सा स्वास्तिक बना दीजिएगा। अपनी परेशानियां, दुखों को महादेव को बताते हुए आपको यह उपाय करना है। उसके बाद शुद्ध लोटा जल लेकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए शिव जी को जल अर्पित कर दीजिएगा। शिव जी को जल अर्पित करने के बाद आपको एक स्वास्तिक माता तुलसी के पौधे के पास, या अगर आपने माता तुलसी का पौधा गमले में बो रखा है तो गमले पर आपको एक हल्दी से स्वास्तिक बना देना है। आपके जो भी रोग है, बीमारियां हैं, तनाव है, वह सब दूर होंगे। महादेव की और भगवान विष्णु की विशेष कृपा आपको प्राप्त होगी। यह छोटा सा उपाय इस तिथि की महत्वता को समझते हुए आपको करना है। अगर आप इस उपाय से जुड़ी हुई और कुछ विशेष जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा के ऐसे ही उपाय आगे भी जानने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।